नमस्ते बच्चों। चलो, आज हम हिंदी व्याकरण वचन, उसमें एक वचन और बहुवचन सीखेंगे। देखो बच्चों, वचन का मतलब है शब्द के जिस रूप से उसकी संख्या का बोध होता है, उसे वचन कहते हैं। अब देखो बच्चों, यहाँ पर एक नीचे नीचे दिए हुए वाक्य पढ़िए। अभी इधर विभाग अ में कुछ वाक्य दिए हैं और विभाग ब में कुछ वाक्य दिए हैं। तो अब हम विभाग अ के और विभाग ब के वाक्य पढ़ेंगे। देखो बच्चों, पहला वाक्य है, लड़का पढ़ता है। अभी ब विभाग में लिखा है, लड़के पढ़ते हैं। देखो बच्चों, यहाँ पे लड़का और इस वाक्य में लिखा है लड़के। अब देखो दूसरा वाक्य, चूहा दौड़ता है। अब यहाँ, यह पर लिखा है चूहे दौड़ते हैं। तीसरा वाक्य है लड़की खेलती है। अभी विभाग ब में लिखा है लड़कियां खेलती है। चौथा वाक्य है सड़क चौड़ी है। अब ब में लिखा है सड़कें चौड़ी है। तो देखो बच्चों, अब हम यहाँ पर ऊपर दिए विभाग अ के वाक्यों में लड़का, चूहा, लड़की और सड़क रेखांकित शब्द है। ये शब्द एक ही लड़का, एक ही चूहा, एक ही लड़की और एक ही सड़क का बोध कराते हैं। ये सभी एक वचन के शब्द है। देखो बच्चों, यहाँ पे हमने जो चार वाक्य पढ़े हैं उसमें हमने यहाँ पे क्या पढ़ा है? लड़का पढ़ता है, चूहा दौड़ता है, लड़की खेलती है, सड़क चौड़ी है। मतलब इन चार वाक्यों में हमें सिर्फ एक ही व्यक्ति का बोध होता है, इसलिए हम इसे क्या कहते हैं? एक वचन के शब्द कहते हैं। अब देखो बच्चों, विभाग ब में, विभाग ब के वाक्यों में लड़के, चूहे, लड़कियां और सड़कें रेखांकित शब्द है। ये शब्द एक से अधिक लड़कों, एक से अधिक चूहों, एक से अधिक लड़कियों और एक से अधिक सड़कों का बोध कराते हैं। ये सभी बहुवचन के शब्द है। देखो बच्चों, विभाग ब में क्या पढ़ते हैं हम? लड़के पढ़ते हैं। लड़के मतलब बहुत सारे लड़के। चूहे दौड़ते हैं मतलब चूहे मतलब बहुत चूहे। लड़कियां खेलती है, लड़कियां मतलब बहुत लड़, सारी लड़कियां। सड़कें चौड़ी है, सड़कें मतलब क्या? बहुत सी सड़कें। इसलिए इसे हम क्या कहते हैं? बहुवचन के शब्द कहते हैं। देखो अब नियम देखेंगे। अब हम देखो, पहला नियम है एक वचन। शब्द के जिस रूप से एक ही व्यक्ति या एक ही वस्तु का बोध होता है उसे एक वचन कहते हैं। देखो बच्चों, फिर से सुनो, शब्द के जिस रूप से एक ही व्यक्ति या एक ही वस्तु का बोध होता है उसे एक वचन कहते हैं। जैसे कि लड़का एक ही लड़का है, चूहा एक ही है, लड़की एक है, सड़क एक है, आदि इस प्रकार। अब देखो दूसरा नियम है बहुवचन। शब्द के जिस रूप से एक से अधिक व्यक्ति या वस्तुओं का बोध होता है उसे बहुवचन कहते हैं। देखो बच्चों, फिर से सुनो, शब्द के जिस रूप से एक से अधिक व्यक्ति या वस्तुओं का बोध होता है उसे क्या कहते हैं? बहुवचन कहते हैं। जैसे लड़के मतलब बहुत सारे लड़के, चूहे बहुत सारे चूहे, लड़कियां बहुत सारी लड़कियां, मतलब चार होंगी, पांच होंगी, दस होंगी। सड़कें, सड़कें भी एक, यहाँ पे सड़क, सड़क मतलब एक ही सड़क, यहाँ पे सड़कें है ना, बहुवचन मतलब बहुत सारे सड़कें, हम्म, आदि का बोध होता है। तो देखो बच्चों, एक वचन और बहुवचन। अब देखो हम कुछ उदाहरण देखेंगे, एक वचन और बहुवचन। देखो अभी देखो बच्चों, यहाँ पर मनुष्य, मनुष्य जो है, मनुष्य का मनुष्य ही रहता है।
देखो, इसमें अकारांत पुल्लिंग शब्द जो है, एक वचन और बहुवचन में एक जैसे रहते हैं। देखो, इसलिए मनुष्य का मनुष्य ही रहता है, पेड़ पेड़ ही होता है, मित्र का मित्र ही होता है, आदमी आदमी बहुवचन में भी आदमी ही होता है। अब देखो, एक वचन में लड़का, बहुवचन में लड़के, बच्चा बच्चे, बेटा बेटे, हमला हमले, किताब किताबें, बूंद बूंदे, पुस्तक पुस्तकें, आँख आंखें, किरण किरणें, कथा कथाएं, पाठशाला पाठशालाएं, चिड़िया चिड़िया, बुढ़िया बुढ़िया, जाति जातियां, मुर्गी मुर्गियां, तितली तितलियां, वस्तु वस्तुएं, बेटी बेटियां और शत्रु का शत्रु ही रहता है। इस प्रकार बच्चों देखो, एक वचन और बहुवचन हमने आज वचन के ये दो बोध सीखे हैं। तो बच्चों, तुम सब जन अपनी हिंदी की किताब में यह सारे उदाहरण लिख लो और अपने ये नियम और ये उदाहरण भी अपने हिंदी की किताबों में लिखो और पढ़ो, याद करो।